हेलो दोस्तों, हाय, कैसे हैं आप लोग? तो अभी टाइम हो रहा है दोस्तों, आप लोगों को पता है लगभग साढ़े आठ हो रहा है दोस्तों, और हमें टाइम नहीं मिला था आज वीडियो बनाने के लिए, तो इसलिए हमने शॉर्ट वीडियो नहीं बनाए थे। अभी बनाई हूँ शॉर्ट वीडियो साढ़े आठ बजे रात को, और जस्ट अभी मैंने कुछ बात कर रही हूँ आप लोगों से, क्योंकि आज गाँव से मेरे हस्बैंड जी आए थे तो मुझे टाइम नहीं मिला था, बिल्कुल भी नहीं टाइम मिला था। और आज रात को मेरे वाईफाई का रिचार्ज भी ख़त्म होने वाला है दोस्तों, तो पता नहीं एक दो दिन में रिचार्ज होगा तो कल से शायद वीडियो दो तीन दिन नहीं भी आ सकता है, मुश्किल है दोस्तों। तो इसीलिए और मेरे हस्बैंड जी आए हैं तो थोड़ा शाम को घूमने गए थे दोस्तों, तो जब तक वो घूमने गए, बच्चे आए थे, काम वगैरह किए थे दोस्तों, तब तक न मैंने क्या की हूँ, जैसे कि खाना वगैरह जो होता है मैंने सब कुछ रेडी कर दी हूँ। मैंने अभी आलू की भुजिया बनाई हूँ, दिन के आलू और गोभी की सब्जी रखे हुए हैं, और इसमें न मैंने वो देख सकते हैं, इसमें मैंने रोटी और मूली के परांठे बनाए हूँ दोस्तों, रोटी और मूली के परांठे बनाए हैं। किचन मेरा बिल्कुल साफ़ कर दी हूँ, बिल्कुल ही क्लीन कर दी हूँ। और आज कुछ नहीं, वैसे आज वैसे भी मंगलवार है, रात को सब्जी लेने जाना है, जो कि साढ़े आठ अभी हो चुका है, तो शायद मुश्किल है आज सब्जी लेने, क्योंकि दोस्तों जस्ट अभी मेरे हस्बैंड जी का फ़ोन आया था, तो बोल रहे थे क्या मैं बाज़ार की तरफ हूँ और क्या लेना है तो बता दो, आलू ले आऊँ, तो खाली आलू से तो काम चलेगा नहीं दोस्तों, तो वैसे मैंने बोल दी हूँ आलू प्याज टमाटर आप ले आइए और बाकी हरी सब्जी देख लेंगे। तो बोले ठीक है मैं ला रहा हूँ। तो मेरे पास ज़्यादा टाइम नहीं है दोस्तों अभी, क्योंकि आप लोग तो जैसे कि पता ही है मैं चोरी छिप के वीडियो बनाती हूँ, किसी को पता नहीं है। और आप लोग अपना सपोर्ट और प्यार हमारे ऊपर बनाए रखिए। और जस्ट वो आलू और प्याज लेके आ ही रहे हैं दोस्तों, वो गांव से आए थे थके उके और फिर सोए हुए गए थे और फिर चले गए। और दोस्तों आपको पता है मुझे टाइम नहीं मिला है, तो आप ना देख सकते हैं मेरे घर में कैसे सामान फैला हुआ है। देखिए दोस्तों, ये देखिए बैग ऐसे, ये देखिए कपड़ा, ये कुछ सामान सुमाने लाए थे मेरे वहाँ से गाँव वगैरह से। ये देख कुछ साड़ियाँ वहाँ पड़े हुए थे गाँव में, जो कि ये देख सकते हैं लेके आए हैं ये कुछ साड़ियाँ वगैरह, पेटीकोट ब्लाउज पेटीकोट लाए हैं, मतलब बहुत सारे कपड़े पेटीकोट के लाए हैं, जो कि वो पेटीकोट का कलर ना मतलब उसमें ना सफ़ेद सफ़ेद पता नहीं क्या पकड़ लिया है, इतने पुराने इतने पुराने वो हो चुके हैं, कह नहीं सकते हैं, क्योंकि मेरी जब शादी हुई थी ना तब से वो पड़ा हुआ है ऐसे ही दोस्तों, तो इसलिए सारा चीज़ ख़राब हो गया है। वैसे ही मुझे बारह साल हो गया ससुराल गए हुए, गई नहीं हूँ दोस्तों। और अगर उससे पहले अगर गई हूँ तो ओनली एक हफ्ता के लिए, और याद भी नहीं है कब गए थे इतना ज़्यादा। इधर बारह साल से मैं गई नहीं हूँ, मेरे बच्चे भी बड़े बड़े हो गए हैं, कुछ भी गांव का पता नहीं है दोस्तों, कुछ भी ज़्यादा नहीं जानते हैं वो। तो कल मुझे कपड़े वगैरह भी धोने हैं, इधर भी देख सकते हैं कपड़ा, ये देखिए दोस्तों, इधर मेरे हस्बैंड जी का सारे ऐसे पड़ा हुआ है, देखिए कितने सारे कपड़े, सारे धोना है। और जैसे कि इधर मैं बताई हूँ, ये भी देख सकते हैं कितना सारा फैला हुआ है, ऐसे देख रहे। तो इसको ना बाकी सारा काम कर रखी हूँ, यही कपड़ा वगैरह है जो कि मैं करूँगी। और गांव के ना दोस्तों स्पेशल चीज़ मैं आपको दिखाने वाली हूँ, जो कि आप लोग वीडियो के साथ बने रहें। और पता नहीं कब मुझे वीडियो स्टॉप करना पड़ेगा, मुझे नहीं पता, मैं जल्दबाजी में जल्दी जल्दी में बोल रही हूँ, ये आप देख सकते हैं, क्योंकि वैसे वैसे भी आज रात को वाईफाई का रिचार्ज ख़त्म है।
और शॉर्ट वीडियो डाले बिना मुझे अच्छा नहीं लगता बिल्कुल भी दोस्तों तो इस वजह से। और आपको ना गाँव के स्पेशल चीज़ मैं दिखाने वाली हूँ दोस्तों, जो कि मैं अभी दिखाऊँगी। मेरे हस्बैंड जी ना आज लाए थे इतने सारे रसगुल्ले गाँव से दोस्तों, बहुत सारे रसगुल्ले लेके आए हैं। वही बाल्टी में लेके आए थे दोस्तों, और पता ना कैसे बाल्टी, दही का बाल्टी था तो उसमें दही की स्मेल से आने लग गई थोड़ी थोड़ी। बाकी ठीक है, कोई बात नहीं है। और आपको दिखाते हैं वो रसगुल्ले दोस्तों, ये देख सकते हैं कितने सारे रसगुल्ले हैं। ये देखिए दोस्तों, रसगुल्ले देख रहे हैं आप लोग? ये देखिए, ये देख कितने सारे रसगुल्ले हैं। कम से कम इसमें ना दोस्तों लगभग सौ पीस प्लस है दोस्तों। और ये तो खा के ख़त्म किए हैं। और बाकी ना दोस्तों इतना फुल था, ऐसे फुल था। और बाल्टी में लेके आए हैं वहाँ से, मामा जी ने बाल्टी ही दे दी। आधी बाल्टी रसगुल्ला था, बहुत ज़्यादा ही सफ़ेद वाले रसगुल्ले थे। और ये देख सकते हैं कितने सारे रसगुल्ले हैं। तो ये गाँव से आया हमारा रसगुल्ला, इतने सारे। ये देखिए मामा जी के यहाँ से लाए हैं, उन्होंने ज़बरदस्ती डाल दिए हैं ये सारे, देखिए। तो खा रहे हैं जो भी है, मैंने अभी फ्रिज में नहीं रखी हूँ इसलिए, क्योंकि मेरे हस्बैंड जी आए हैं और मैं सबसे पहले पंखा चला के और हवा में इसको आधे घंटे तक हवा लगाई हूँ। उसके बाद मैंने, क्योंकि ये जो है ना चौबीस घंटा से ज़्यादा लग गया ट्रेन में दोस्तों, तो ये इस वजह से थोड़ा सा स्मेल भी आने लग गया, बाल्टी में पैक था ना, और उन्होंने गलती कर दी जो दही की बाल्टी में रख दी है, क्योंकि अभी प्रोग्राम में दही वगैरह भी यूज हुआ था तो उसी बाल्टी में इन्होंने रख दिए, लेकिन धो के रखे थे, ज़्यादा धो के रखते तो अच्छा लगता, कम धोए थे शायद इस वजह से। असल में उस घर में लेडीज़ भी तो नहीं है बेचारे, तो यही लोग गए थे किए हैं जैसे भी कर रहे थे, तो अपना जो भी दिए हैं ठीक ठाक दे दिए थे। और थोड़ा सा घी भी लाए हैं, ये छोटे से डब्बे में देख सकते हैं दोस्तों। ये देखिए, ये इतना इनके मामा जी ने ये घी दिए हैं, देसी घी है, अपने भैंस का निकालते हैं शायद, तो बोले कि जो ले जाओ यहाँ से, बच्चे खा लेंगे थोड़ा सा, तो कोई बात नहीं। जो भी है गांव से हमारे लिए तो अमृत के जैसे है, क्योंकि गांव हम लोग जाते नहीं हैं, बहुत दिन हो गया है। मम्मी के से मिले हुए, मम्मी के घर गए हुए छः साल हो गया और ससुराल गए हुए बारह साल हो गया दोस्तों, तो आप समझ सकते हैं। और बच्चे को तो खास याद ही नहीं है बिल्कुल भी, छोटा लड़का एक बार पापा के साथ गया है, बड़ा तो गया ही नहीं है, कितने दिन बड़ा का हो गया है। तो बहुत सारा सामान सामान बिखरा हुआ है और मेरे हस्बैंड जी आने वाले हैं, मुझे नहीं पता कब आ जाएंगे और कुंडी बजाना शुरू करेंगे और मुझे वीडियो को स्टॉप करना पड़ेगा दोस्तों। तो देख रहे हैं सामान सुमान ना, तो स्पेशल गांव के रसगुल्ले हैं। और यहाँ चलिए, ऐसा नहीं है जो यहाँ नहीं मिलते हैं, मिल जाते हैं रसगुल्ले, लेकिन गांव वाली बात ना अलग होते हैं दोस्तों। ये देख सकते हैं गांव की बात अलग है। तो अच्छा लगा देख के, मेरे बच्चे भी खुश हो गए हैं देख के। और मामा जी फ़ोन किए थे तो बोले क्या बच्चों को दिए थे रसगुल्ला खाने के लिए, पूछ रहे थे। पापा जी आ गए, गेट खोल दो। तो बाय बाय दोस्तों, मेरे हस्बैंड जी आ चुके हैं। बाय बाय, गुड नाइट दोस्तों।